Hello and Namaskar, Class 9 के विद्यर्थिगन, आज इस वीडियो में हम लोग करेंगे Solution Exercise 1C का, इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया है, जिसमें मैंने 1C से related, जो भी बाते हैं, facts है, जैसे question आ रहे हैं, उस पर बात कर ली है, तो पहले उसको देखें, और उसके बाद फिर इसको बनाने की कोशिस करें, ठीक है, तो पहला काम यही करना है आपको, कि 1C का जो स्टार्टिंग है, और वो आपको देख लेना है, और फिर इसको देख सकते हैं, तो 1C का solution में, पहला सवाल, जो आपको दिख रहा होगा, स्क्रीन पर, 1C, वो है, what are e rational number, e rational number किसे कहा जाता है, तो just opposite of rational number, a number which is written in the form of P by Q, तो मैं अभी हम बात करने वाले है, e rational number के बारे में, e rational number क्या होता है, तो e rational number किसे कहेंगे, जिसको P by Q करूप में नहीं लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते हैं, ठीक है, कोई भी ऐसा number, जिसको P by Q करूप में नहीं लिख सकते हैं, तो शिम्पल सी बात है, ज् तो इसको आप कैसे लिख सकते हो, इसको आप लिख सकते हो, 24 by 10 लिखा जा सकता है, ठीक है, इसके पहले वाले exercise में आपने देखा कि 1.3 पे रैकडिंग है, तो इसको भी P by Q करूप में दिखा सकते हैं, इसका मतलब क्या हुआ, कि ये दोनों जो हैं, वो rational number हैं, तो ये क्या है, terminating, सब सब दिख रहा है, विकोज रैकडिंग नहीं है, इस पर रैकडिंग है, लेकिन नन टर्मिनेटिंग के साथ ये repeating है, इसलिए ये क्या नहीं होगा, ये irrational नहीं होगा, विकोज ये repeating है, तो इसको P by Q करूप में दिखा सकते हैं, तो ऐसी संख्या जब मिल जाए, ज 3, 3, 2, 4, 5, 6, ऐसा कुछ, एंड हमको मालूम नहीं हो, कि आगे क्या आने वाला है, और जो क्या हो, रैकडिंग तो यहाँ पर दिया हुआ नहीं है, बट डॉडर का निशान ये सो कर रहा है, कि ये कभी भी समात्त नहीं होने वाला है, इसका मतलब कि ये confirm रूप से, क्या है E rational number है, क्यों, क्योंकि जब इसको अगर आपको लिखना होगा P by Q के रूप में, तो क्या लिखोगे, बतला कौन सा number लिखोगे, 1, 4, 3, 2, because ये तो समाप्ती नहीं हो रहा है, तो क्या लिखोगे, कुछ नहीं, और मालो लिख भी लिया अगर number, तो बटा में क्या लिखोगे डेसिमल के बाद इतने अंख होंगे उतने 0, तो 1 और फिर 0 लिखना सुरूगर होगे, तो कितने 0 लिखोगे, इसमें भी आपके पास कोई अंसर नहीं होगा, that means आप इसको P by Q के रूप में नहीं लिख सकते हैं, तो ऐसा number जहां भी दिख जाए, जहां पर डेसिमल के बाद नंबर का कोई अंत बिंदू नहीं हो, इंड पॉइंट नहीं हो, और रिपीट नहीं कर रहा हो, तो इस तरह के नंबर को क्या कहेंगे, इस रेस्नल नंबर, उसमें कोशन भी दिया हुआ है, how do they differ from rational number, give example, example भी देना है, तो these are rational number, this is not a rational number, और भी examples आप दे सकते हो, simple सी बात है, जैसे कोई root में है number, जैसे 3, तो 3 क्या है, ये perfect square क्या है, नहीं है, तो इसका मतलब कि इसका जो value आएगा, वो कुछ इसी तरीके का आएगा, निकालने के लिए 8 class में सिखे होंगे आप, पहले ऐसे से जाते थे, फिर इसमें 3 लिखा, उसके बाद point के बाद 0, 0, अब ये तो अपने मन से लिखते जाएंगे न, कितना भी 0 लिखेंगे, तो इसका भी कोई अंतर नहीं है, तो इसको इस root में रिपरजिन करोगे और ये e-rational है, तो ये भी क्या हो जाएगा e-rational, लेकिन अगर root में है और perfect square है, जैसे कि 4, है न, तो फिर इसका value कितना आता ह है, मालूम होगा सब को, root 4 का value कितना आता है, 2, तो ये क्या हो जाएगा, rational, तो root में रहे, और वो perfect square नहीं हो, तो उसे क्या कहा जाएगा, e-rational number, और जो perfect square है, उसे क्या कहा जाएगा, rational number, अब बढ़ते हैं, आगे, और भी कुछ example, एक example और जो से आपको clear हो जाएगा, पूरा, cube root एक होता है, यहाँ पर 3 लिखा रहता है, एकदम किना सटा हुआ, root के बगल में 3, और यहाँ पर अगर मान लीजे, मैंने लिखा हुआ 27, 27 का cube root कितना होता है, 3 होता है, सब को मालूम होगा, कैसे, 3, 3, 9, 9, 3, 2, 27, करके निकालने आता होगा, है न, इसमें तो pair लगता है, root में, लेकिन इसमें, है न, 3, 3 का जोड़ा लगता है, जोड़ा तो नहीं बोलेंगे, बड़ 3, 3 का grouping होता है, जैसे यहाँ पर 9, 3, 27, 9, 3, 3, 3, 9, कितने 3 आए, 3, 3, 3, I, that means, simple सी बात है, 27 क्या है, एक perfect cube है, तो इसका value कितना आएगा, 3, क्योंकि यह 3 को 3 है, उसमें से एक 3 बाहर आ जाता है, यह समनिये मालूम होगा, तो यह क्या होगा, rational होगा, बट ऐसा अगर कोई number होता, 3 है, और यहाँ पर 10 निखा हुआ है, अब 10 होता ही नहीं है 10 का निकाली है, जब 10 का prime federation करोगे, तो 5 और 2 आएगा, देखो, कब यह बन जाएगा, यह कब बनेगा, जब 2 कितने होंगे, 3, 5 कितने होंगे, 3, यानि 2 5 और होने चाहिए थे, तब हो पाते हैं, लेकिन ऐसा है नहीं, इसलिए यह जो number में इस पे गोला लगाया है, यह कैस इसा number है, यह rational number है, और यह जो उपर था, वो क्या था, rational number, इसी से relate करके question पूर से देगा, ठीक है, वो दिक्कत, तो चलिए, यह तो हमने जान लिया कि irrational number किसे कहते हैं, जिसको P by Q के रूप में नहीं लिखा जा सकता है, तो फिर सर्तू को लिखने की जरूवत नहीं है, जै तो जब P and Q के रूप में हम लिखी ही नहीं रहे है, यह rational number को, तो बाद में P and Q का integer होना, या Q का 0 नहीं होना, इससे कोई फर्ख नहीं पड़ता है, पहले line में सारा answer मिल गया, P by Q के रूप में नहीं लिखेंगे, यह rational number हो जाएगा, ठीक, क्लियर हो गई बात, चलिए अब दूसरा number सवाल है, classify the flowing numbers as rational और irrational, give reason to support your answer, बतलाना है, जिसमें पहला सवाल है, root under 3 by 81, तो जब भी ऐसा सवाल हो, और पूछे आप से कि यह rational है या irrational, तो सबसे पहले देखिए, कि क्या यह simplest form में है, है न, देखिए, यह simplest form में नहीं है, 3 और 81, तो इसको गटा दीजे, कितना हो जाएगा, 27, तो equal लिखा हमने, root में 1 by 27 हो जाएगा, ठेक, अब 1 और 27 division में है, और उस पे लगा हुआ है, क्या root, तो दोनों को अलग-अलग कर दीजे, root 1 को अलग, root 27 को अलग, 1 का root कितना होता है, 1, सब को पता है, पता होना चाहिए, क्यों है यह, जवाब भी दे देता हूँ, जैसे देखो, यह 1 का square, 1 ही नहोता है, तो 1 के बतले में 1 square लिख सकते है, और square से root कर जाएगा, और 27 का root जो होगा, वो आप क्या लिखोगे, देखो, 27 का root होवे नहीं जाएगा, 9, 3, 27, 3, 3, 9, एक तीन तो बाहर निकलेगा root से, लेकिन एक तीन आहे हैं आ जाएगा, यह इसको आप 3 root 3 लिख सकते हैं, ठीक है, यहां तको दिक्कत, अब, सिंपल सी बात है, कि यह उपर जो है, वो आपका rational है, और 3 root 3, क्या है आपका e rational, और rational और e rational का जो division होत है न, अगर rational और e rational है, दोनों, और अगर दोनों जोडा भी जाएगा, तो value क्या आएगा e rational, घटाया भी जाएगा, तो value क्या आएगा e rational, गुना किया जाएगा, तो value क्या आएगा e rational, और divide करने पर भी क्या आएगा e rational, यानि यदि एक e rational नंबर है, तो क्या होगा, हर बार value ई-rational ही आएगा ठीक है तो बड़ा simple था logic है rational number ई-rational number जोडेंगे ई-rational rational नंबर ई-rational number घटाएंगे ए-rational जरूरी नहीं कि पहला वाला rational और दूसरा वाला rational पहला भी rational होगा दूसरा वाला rational होगा तो तो इस बात पर ध्यान केंद्रित करना है आप सब को चलिए अगला सवाल करा लेते हैं रूट अंदर 361 361 किसी का होता है नहीं मालूम चल रहा है तो प्राइम फैक्ट्राइशन करेंगे ठीक है अब देख रहे हैं कि 361 किसी से कटता है क्या तो मुझे लग रहा है कि एक बार 19 से 19 में मल्टिप्लाइ करके चेक कर लेते हैं को जिदर दो तीन चार से तो कटेगा नहीं तो 99 जा 81 यहाँ पर 1 हो जाएगा यह 8 हो जाएगा 9 8 17 9 1 जा 9 1 जा 1 1 9 7 16 और यह 361 मुझे मालूम था बट चेक करने का तरीका मैं आपको बतला रहा था 361 का रूट कितना होगा 19 और 19 पी बाई क्यू के रूप में है क्योंकि 19 के नीचे कुछ नहीं है तो क्या है वन तो इसको हम लों क्या बोलेंगे रेशनल नंबर बोलेंगे ठीक है को दिकत तो पहला जो था कोश्यन वो था इरेशनल दूसरा जो अभी आया यह क्या आया इरेशनल नहीं रेशनल चलिए अगले सवाल की तरफ इस थार्ड वन रूट अंडर 21 सिंपल सी बात है यह क्या होगा इरेशनल होगा कि क्यों कारण अगर कोई पूस्ट देगा तो क्या जवाब दोगे क्यों नहीं है तो विकॉज 21 इस नॉट ए परफेक्ट स्कॉयर पी एस मतलब परफेक्ट स्कॉयर चेक अगला सवाल कोशन रूट अंडर 1.44 इसको कैसे लिख सकते हैं 144 बाई क्या 100 लिखा जा सकता है पॉइंट के बाद दो अंग है तो नीचे दो 0 बेठेगा मैंने अभी बतलाया आपको कि रूट में है और डिवीजन में है तो दोनों को अलग-अलग लिखा जा सकता है यानि रूट अंडर 44 अल सकते हैं शाह न ही फेंप vivo की फॉट में हो गया इस लिहां इसको क्या बोला जायाए मार make in तो पहला इसनल दूसरा रेशनल चौंथा सौरी तीसरा ना तीसरा एरेजनल एंड चौन्था क्या हो जाएगा रेजनल तो चार कोश्चन अभी बने हैं चलिए बढ़ते हैं आगे अगले सवाल की तरफ अगला सवाल है 5 नमबर 2 बाइ 3 एंड रूट 6 तो ये नमबर आपको क्या लग रहा है रेजनल और रूट 6 क्या है ये रेजनल विकाज 6 क्या है परफेक्ट इस्वार नहीं है तो ये तो फिक्स हो गया है और ये PYQ के रूप में है तो ये रेजनल है और अभी मैंने आप लोग को बतलाया कि दो अगर नंबर है और दोनों में से एक E-rational नंबर है तो गुना रहे भागा रहे है ना multiply रहे add रहे subtraction रहे answer क्या आएगा आपका E-rational नंबर तो तर्मिनेटिंग है that means मैंने सो किया इसको T से और जो तर्मिनेटिंग होता है वो क्या होता है रेशनल नंबर होता है मालूम है तो इस इस रेशनल नंबर यह भी P by Q के रूप में है Q is not equal to 0 है and P and Q are integer so this is also a rational number आप बोलोगे कि मैंने कहीं पे तो देखा है कि पाई जो है क्योंकि पाई कहीं value है पाई रेशनल नंबर है तो मैं बोलूँगा पाई जो होगा वह भले ही 22 बाई 7 सो करता है बट वो नं टर्मिनेटिंग नं रिपेटिंग डैट मेंस पाई क्या है ए रेशनल है और रूट बाईस बटा साथ जो है 22 बाई 7 जो है वो क्या है आपका रेशनल है अगला सवाल खुद से ही बता दो गया आप इतना असान है वन पॉइंट 23 23 इसे दिख नहीं रहा है 23 23 है और उसके बाद 32 है और उसके बाद 3 है 3 है 3 है और रेक्डिंग तो अगर कोई देखे गा ना शुरुआत वाला चार नंबर डेसिमल के बाद तो उसको ऐसा फील होगा ये वाला कोशन में है कि 23 23 तो लगता है कि क्या है ये नं टर्मिन एंट एक यह तो बात पक्का है ंयसी इसलिए इसको क्या बोलेंगे यह अब शाख राग iv इस आल नूबर किसे चर्मिने टिंग और शाथ में नन रिपीटिंग व्थ उस तिरह के स्क्वाइंशन को क्या बोला जाता है कि उस तरह को बोला जाता है इरेशनल नंबर का डेसिमल एक्सपैंसल तो हमको रगता है कि यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं ही हो रही होगे ठीक है अगर कोई है दिक्कत तो आप कमेंट करेंगे जवाब देने की कोशिस की जाएगी टाइम मिलने पर ठीक है चली अब आगे बढ़ते हैं अगला सवाल है नंबर नाइन नंबर नाइन अगर आप स्क्रीन पर देखोगे तो एक सवाल है 3.04004 0004 सिंपल सी बात है नन टर्मिनेटिंटिंट तो कनफर्म है रिपीट भी नहीं हो रहा है जीरो 4 है उसके बाद 004 है है ना तो ये भी क्या हो जाएगा बतलाओ नन टर्मिनेटिंग नन रिपीटिंग डैट मिन्स क्या होगा इरेशनल नंबर क्लियर है चली ये 10 नंबर कोशन पर आता है 2.35656565 और उसके बाद रिपीट होना सुरू हो गया है यहाँ पर जो सवाल है वो कुछ इस तरीके से है 2.356565 एंड रिपीट होना चलो हो गया है तो इसको हम क्या लिखेंगे 2.35 और 65 रिपीट होने लगा है तो 65 पर रैक्डिंग तो जैसे ही रैक्डिंग आ जाए जैसे ही कोई नंबर रिपीट करना शुरू हो जाए तो समहलों कि वो नन टर्मिनेटिंग तो है बट रिपीटिंग है तो जब ही वो एंटी आर होगा तो वो आर जरूर होगा मतलब रेशनल नंबर जरूर होगा ठीक है अब आए एलेवन नंबर पे 6.834 पक्का है और साथ में क्या हो जाएगा रिपीटिंग कर रहा है नंबर और ऐसे नंबर को क्या बोलते है रेशनल नंबर ये बहुत पहले से आप जानते हो तो ये दूसरा सवाल आपका बन गया को दिक्कत यहां तक नहीं हो रही होगी चलिए अगला सवाल करते है अगला सवाल आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर अगला सवाल कुछ इस तरीके का है कि लेट एक्स बी ए रेशनल नंबर एक्स एक नंबर है लेकिन कैसा नंबर है दिस इस ए रेशनल नंबर और एक वाई है वाई कैसा है ईरेशनल नंबर, ठीक है, एसा है ये सवाल ना, सवाल ये बोला है कि, x xstagお I. Mercury leaving matter करूंगा, तो क्या इरेशनल नंबर आएगा, क्या कोई दूशारा नबर आशकता है, ये सवाल है ठीक है, तो जवाब जो है, बीड़ा सिंपल सा है, मैंने अभी बताया है आपको, कि यदि X और Y में से कोई भी एक E-rational number है तो answer confirm E-rational number रहेगा बहुत सारा example आप ले सकते हो जैसे 5 हो गया अगर उसमें मैं root 2 को add करूंगा तो 5 plus root 2 क्या होगा E-rational होगा होने का कोई सवाल ही नहीं ठीक है आई बार समझ में तो जोड़ने पर है ना अगर कोई रेशनल है कोई रेशनल है तो हमेशा रिजल्ट रेशनल आएगा सब्ट्रेक्शन में भी सेम मल्टिप्लाइब में भी सेम डिवीजन में भी सेम अगर कोई एक E-rational है तो answer confirm E-rational ठीक है आप कभी भी दोनों को जोड़ोगे रेशनल नहीं आएगा सिंपल सी बात है ठीक है ओके अगला सवाल लेट A-B-A-Rational नंबर A बोल रहा है कि रेशनल नंबर है B बोल रहा है कि E-rational नंबर है ठीक और क्या बोल रहा है इज A-B-A नेसेसरी एवन नंबर A-B मतलब क् गुना करना है A को B के साथ that means rational number को गुना करना है E-rational number के साथ तो अभी बतलाया गया आपको कि यदि दोनों में से कोई एक E-rational number है तो चाहे वो जोड़ा जाये plus किया जाये minus किया जाये multiply किया जाये division किया जाये हमेशा जो answer होगा वो आपका क्या आएगा E-rational number आएगा है ना check out तू मान लो क्या है rational number है A का value B का value क्या root 2 है ना ये हो गया क्या E-rational number दोनों को multiply करो multiply करो क्या आएगा to root 2 आजाएगा है ना और इसको कभी भी आप P by क्यों के रूप में नहीं दिखा सकते हो क्यों कि root 2 का value कभी भी वो मतलब क्या बोलता है नन टर्मिनिटिंग आएगा एंड नन रिपीटिंग आएगा है ना root 2 का value और 2 से multiply करोगे तो फिर वो भी value जो होगा वो नन टर्मिनिटिंग नन रिपीटिंग होगा थोड़िया ये रिपीट करवा देगा उसको इसलिए इसका प्रभाव नजराता है किसका E-rational number का E-rational number माइनस माइनस प्लस माइनस माइनस साथ में लगा हुआ है उसका प्रभाव नजर आएगा बात समझ में आई ठीक है अगर आप positive भी हो तो निगेटी वड़ा आपको निगेटी बना देता है तो सेम यहां पर भी हो रहा है अगर एक E-rational number है तो इस नमबर बना देगा अग क्या है बतलाओ E-rational number और एक और number है B-rout 3 या मैं इसको मान लेता हूं कि क्या मान सकता हूं मान लिया बताओ रूट 8 क्या है E-rational number है सबको पता है रूट 2 क्या है eherational number और B क्या है रूट 8 मैं ने माना है और A भी क्या है E-rational number अब बोल क्या रहा है कि जब दोनों को ग unavण करोगे यानि A भी निकालोगे A B कैसे निकलेगा, जब root 2 में गुना करोगे किस से, root 8 से, तो जब भी ऐसा करोगे, तो कितना आएगा, root 16 आएगा, root 16 का value कितना होता है, 4, और 4 क्या है, rational, तो ज़रूरी नहीं है, अगर दोनो e-rational है, कैसे minus minus मिलकर plus हो जाता है, वैसे ही 2 e-rational मिलकर के rational हो सकते हैं, लेकिन अगर दोनों में से एक e-rational है, तो e-rational का प्रभाव दिखेगा, ठीक है, और दोनो e-rational है, तो दोनों आपस में लड़ने लगता है, कि मेरा प्रभाव, मेरा प्रभाव, तो कहता है, कि नहीं किसी का प्रभाव नहीं, मैं rational का प्रभाव दिखा दूंगा, है ना, और rational से कितना आएगा रूट 36 रूट 36 का वैली कितना होगा 6 फिर से रेशनल आगे जरूरी नहीं कि सब होगा लेकिन हो सकता है यह सवाल था है ना तो समझ में आ गया 5 नंबर विगो फॉर 6 नंबर गीव एंग्जांपल अपने मन से इसमें एंसर मैच नहीं करता है मैच उसी का करता है जिसने एंसर दिखा है ठीक है तो बोल रहा है कि जिसका डिफरेंस इरेशनल नंबर हो दो इरेशनल नंबर लिखने हैं जिसका डिफरेंस इरेशनल नंबर होना चाहिए ठीक है तो बड़ा सिंपल सा एक्जांपल मैं दे देता हूं जैसे माल लीजे एक इरेशनल नंबर जो है उसको मैं एस डिनोड करता हूँ और वो मैं लिखता हूँ 5 प्लस रूट 2 क्या ये दोनों E rational है मतलब ये पूरा E rational होगा अभी बतलाया गया ना कि दोनों में से अगर E rational है तो पूरा का प्रभाव E rational जैसा होगा तो यह E rational है चले बी मान लेते हैं बी को मैं मान लेता हूँ रूट 3 माइनस 5 ठीक क्या यह E rational है बिल्कुल क्यों यह E rational है और E rational है माइनस करेंगे E rational आएगा कोई भी एक E rational है तो प्रभाव उसी का दिखेगा अब बोल रहा है क्या इन दोनों का क्या इन दोनों का सब्ट्रेक्शन ठीक है न यह इसको भी अब प्लस ही कर देते हैं बोल रहा है कि इन दोनों का difference इन दोनों का difference इन दोनों का difference क्या वह E rational होगा मतलब example करके दिखाना है तो मैं दोनों को माइनस करता हूँ मैं A मैंस से माइनस कर देता हूँ बी को तो क्या होगा रूट अंडर 5 प्लस रूट अंडर 2 आधव उसमें से मैनेस करेंगे किसको रूट अंडर 3 प्लस 5 को है ना ये रूट अंडर 5 कहाँ सागा भाई फाइब था अब ये हो जाएगा फाइब रूट अंडर 2 माइनस प्लस माइनस रूट अंडर 3 माइनस प्लस माइनस 5 माइनस 5 प्लस 5 कट गया इंसर क्या आया रूट अंडर 2 माइनस रूट अंडर 3 और ये दोनों क्या है इरेशनल है है न दोनों अगर एसनल है तो अगर है तो गुना करेंगे तो रिशनल भी हो सकता इसल्वी हो सकता फिर जाच करना पड़ेगा लेकिन जब माइनस में तो कुछ रहा नहीं है वैसा यह अगर इसनल है जब घटाएंगे तो क्या आएगा इसनली आएगा तो प्रूफ कर दिये हैं हमने दो और गोरना स्वाल क्या बोल हुआ डो इस बार देखो मैं क्या करने वाला हूं इस बार जब मैं मालंगा ए का वैल्यू तो मैं मालोंगा थीक डी कावालियू में मान लेता हूं क्या 3 plus root 2 ऐसा मान सकता हूँ, बतलाओ जल्दी क्या ये e rational है, बोलोगे यस because ये e rational है, एक rational है, जोडने पर e rational लाता है same pattern यहाँ पर भी है तो ये भी e rational होगा, क्या बोल रहा है घटाने पर rational लाना चाहिए करके देखते हैं, a minus b तो क्या होगा, 5 plus root 2 अब उसमें से minus करेंगे 3 plus root 2 को, तो दोनों minus में हो जाएगा ये भी plus से minus हो जाएगा ये भी हो जाएगा, तो directly लिख देता हूँ मैं तो minus 3 minus root 2 root 2 root 2 क्या हो गया, cancel 5 में से 3 जाएगा, तो कितना आ जाएगा, 2 और 2 क्या है, rational है बताओ, आया समझ में कितना आसान है minus अगर आगे लगा हो रहता है तो दोनों sign change हो जाता है, plus में कोई दिक्कत नहीं है, plus रहने पर कोई change ही नहीं होता sign में, minus में change हो जाता है तो मुझे लगता है, कि यहाँ तक समझ में आया है आपको, ठीक है चलिए अब आगे बढ़ता है, next sum is an irrational number कह रहा है कि दो irrational number बतलाओ जिसका sum irrational होगा तो यह तो बड़ा आसान है, एक मैंने माल लिया root 2, और एक मैंने माल लिया root 3 जोड़ो दुनों को यह दुनों क्या है, irrational है ठीक है, तो बड़ा आसान था सवाल यह, अगला क्या बोड़ रहा है sum is a rational number ओ, दो irrational बताने है, जिसका sum rational हो तो एक मैं माल लेता हूँ 5 plus root 2 यह क्या है, बतलाओ, irrational और एक और number माल लेता हूँ, मैं 5 minus root 2, यह भी क्या है, irrational च्योंकि rational में से irrational खटा होगा, तो irrational लाएगा अब दोनों को जोड़ना है, तो जोड़ा मैंने जोड़ना ही है न, यस जोड़ना है, जोड़ा मैंने, अब जोड़ने पर क्या होगा, इसका sign तो change नहीं होगा, यह plus root 2 है, यह minus root 2 है, cancel हो जाएगा 5, 5 कितना हो जाएगा, 10 और 10 क्या है, rational number, अरे बोल 6 आएगा, और root 6 भी क्या होगा, e-rational, मतलब e-rational में e-rational से गुना किया, और हमने प्राप्त क्या किया, e-rational, यही तो प्रूफ करना है, है न, कि possible है कि नहीं, example दिया हमने, अब अगला है कि product is a rational number, मतलब 2 e-rational number लेने है, example में, जिसका product rational आता हो, तो मैंने क्या लिया, root 8 into root 2 कितना आएगा, root 16 बतला, root 8 क्या है, e-rational root 2 क्या है, e-rational root 16 का value कितना होता है, 4 4 क्या है, rational तो e-rational में e-rational से गुना करके क्या ला दिया, rational, अरे बोलना, yes or not, तो यही examples आपको देने थे, ज़रूरी एक match करें आपका बाहर से, अगला सवाल है, कि quotient e-rational number quotient e-rational number होना चाहिए, तो जैसे मैं आपर मान लेता हूँ, एक root 6 और यहाँ पर मान लेता हूँ, root 2 ठीक है, यह दोनो e-rational है, divide करेंगे तो क्या आएगा, बतला रूट 3 आएगा, और root 3 क्या है e-rational, तो e-rational से e-rational को minus घटाया, मैं sorry, divide किया, तो क्या पराप्त किया e-rational number, बहुंँ सारे example की rate कर सकते है, ज़रूरी नहीं यह किया ही, फिर अगला क्या बोल रहा है, quotient e-rational number, ऐसा कोई example दिजिए, इसका quotient e-rational number हो जाए, rational number हो जाए, तो माल लीजे, मैंने यहाप लिखा root 32, और यहाप लिखा root 2, यह दोनों क्या है e-rational है, confirm, because 32 का root होता नहीं है, 2 का root होता नहीं है, मतलब perfect square है नहीं, तो कुछ आएगा नहीं value rational में, अब इसको कटाएं के तो कितना होगा, बताओ, 16 होगा कि नहीं, 16 दूनी बत्तिस, 16 तूजा 32, और 16 का value कितना आता है, 4, और 4 क्या है rational number, बोलना yes or not, मतलब बोल ये, बोल, नहीं, बोल ये, rational number आयागा कि नहीं आयागा, clear है, तो मुझे लगता है कि समझ में आ गया होगा, ये था आपका question number 6, we go for the next, अगला सवाल आपके screen पर है, examine whether the flowing number आई rational और e-rational number, तो यहाँ पर क्या है, पहला सवाल, 7 number का पहला है, 3 plus root 3, 3 क्या है, rational, root 3 क्या है, e-rational, दोनों में से कोई, अगर e-rational है, तो answer क्या आएगा, e-rational, मतलब e-rational इसका answer हो जाएगा, दूसरा पर आते है, root 7 minus 2, बताए, खुद से बताएगे सब लोग मिलके, root 7 क्या है, e-rational, 2 क्या है, rational, e-rational में से rational खटाएगा, तो answer क्या आएगा, e-rational, दोनों में से कोई एक e-rational है, तो e-rational, check, we go for the next, third number, क्या है सवाल, cube root 5, 5 का cube root, into, 25 का cube root है, तो इसमें थोड़ा समझदारी अपनानी है, पहले इसको solve करना है, then decide करना है क्या होगा, तो, आप एक बात दिमाग में रखो, जैसे अगर root 2 होता है, और root 8 है, तो इसको कैसे लिख सकते हैं, दोनों पर root है, तो एक बड़ा सा root, और to go rate को साथ में नहीं ला सकते हैं, ला सकते हैं, और फिर जब इसको गुना करेंगे तो कितना आएगा 16, और 16 को solve करेंगे तो कितना आएगा 4, तो यहाँ पर भी cube root से cube root को गुना कर रहे हैं, तो एक value जो आएगा, वो cube root में नहीं आएगा, तो cube root को ऐसे छोड़ दिये, और number जो था, इसमें 5 था, इसमें 25 था, उसको साथ में कर दिया, तो cube root ऐसे ही छोड़ा हमने, 25 में 5 से गुना करेंगे, तो कितना आएगा, बताइए, 125, और 125 का cube root कितना होता है, बताइए, 5 आता है, मालूम है ना आपको, नहीं मालूम है, अभी बतलाया था, मैंने कुछ दिर पहले, 125 का हम prime fat registration करेंगे, हम देखेंगे, कि यहाँ पर 3 number का grouping हो रहा है, है ना, तो इन 3ों में से 1 बाहर आएगा, है ना, तो 5 आया, 3 का नहीं grouping होगा, तो वो क्या होगा, वो root से बाहर नहीं निकलेगा, वो root के अंदर रहेगा, बत root से बाहर आजाएगा, जब वो 3 के साथ grouping बहो रहा है, तो 5, 5, 5, 3 है, उसमें से एक बाहर निकल गया, और ऐसे भी निकालो, 5, 5, 25, 25, 25, 25, 25, 25, चेक करने का तरीका है, इसक्वाइर में कैसे है, 4, 4, 4, 16, है कि नहीं, तो यहाँ पर भी 5, 5, 25, 25, 25, 25, 25, चेक कर सकते है असानी से, तो अब यहाँ पर क्या आया, 5 आया, तो 5 क्या है, बताइए, रेशनल नंबर है, हो गया रेशनल, यानि थर्ड जो होगा, उसका एंसर होगा, रेशनल नंबर, क्लियर है, ज़र याब आगे, अगला example, मतलब अगला question, root under 7 है, और उसके बाद into root under 3, 4, 3 है, नियम बतला है आभी मैंने, एक बड़ा सा root ले लो, और दोनों को साथ में सामिल कर दो, ये तो prime factor अल्रेड़ी है, इसको कैसे तोड़ सकते हो, तो इसको तोड़ो, 3, 4, 3 है, मुझे लगता है 7 से कटेगा, 7, 4, 28, और 9 हो जाएगा, फिर हो जाएगा 7, ये हो जाएगा 7, बिल्कुल सही है, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, 7 तो पहले से था मेरे पास, 3, 4, 3, 4, 3 को ऐसे लिखा जा सकता है, 7 into 7 into 7, अब logical बात है, कि ये हो जाएगा 7 का square into 7 का square, होगा ना अंदर अंदर, और फिर क्या हो जाएगा बतलाओ, दोनों का base सेम है, और उपर वाला भी सेम है, है ना, तो हम यहाँ पर अराम से क्या कर सकते है, 7 into 7 कर सकते है, साथ में, और इसके उपर एक hall square दे देंगा, नहीं, और square से ये कर जाएगा, तो क्या आएगा, बाहर क्या निकलेगा, 49, तो 49, 49 क्या है, बतलाओ, rational number, clear है, तो जब भी इस form में आया question, solve करेंगे, solve करने के बाद देखेंगे, क्या आ रहा है result, को दिकत, चलो अगला सवाल, अगला सवाल है, 5 number, root under, 13, 11, 7, मुझे लगता है, 9 से कटता है, तो क्या होगा, under root 1 by 9, बतलाओ, जभी इस form में आएगा, तो क्या करना है, अलग-अलग, 1 को अलग, 9 को अलग, 1 का root, 1, 9 का root, 3, 1 by 3, P by Q के form में, मतलब क्या, rational number, clear है, ठीक है, चलिए अब अगला, number 6, under root 8, into under root 2, कितना होगा, under root 16, 16 का value कितना, 4, 4 क्या है, rational है, clear है, तो बन गया यहां तक, 7 number question तक बन गया है, बहुत easily, चलिए अब बढ़ते हैं, आगे, अगला सवाल, insert a rational and e-rational number between 2 and 2.5, 2 और 2.5 के बीच में, आपको e-rational number और rational number एक insert करना है, तो एक संख्या क्या है आपका 2, एक संख्या क्या है आपका 2.25, ठीक है, इसको दिक्कत नहीं है, तो जब भी ऐसा, 2.25 नहीं है, 2.5 है, तो इसके बीच में, rational number तो अराम से निकल जाएगा, कैसे 2.0 लिखा जा सकता है न इसको, इसके जैसा करने के लिए, और ये 2.5 हो जाएगा, बतलाएगे, 2 और 2.5 के बीच में, कोई भी संख्या निकल जाएगा, जैसे 2.1, बोलेंगे कि ये क्या है, तो ये rational number है, बोलेंगे क्यों, क्योंकि 21 by 10 इसको लिखा जा सकता है, तो ये P by Q के form में है, नीचे 0 नहीं है, और P और Q क्या है, इंटीजर है, आया समझ में, और, ये rational निकालने का बड़ा असान तरीका होता है, अगर 2 दिये हुँ है न, तो अंडर रूट A B, इन दोनों के बीच में आता है, आपको लगा है कि ये जादा है, तो जादा ऐसा दिखने में लगा रहा है, बड़ रूट 5 का वैल्यू निकालोगे, तो 2 पॉइंट सम्धिंग आता है, जो 2.5 से छोटा होता है, और 2 से बड़ा होता है, छीक, इसको भी मानते हो, तो रूट अदर एभी लगा लो, कोई दिक्कत यहां तक है, इसलिए इसका एंसर मैच कर जाएगा, रीजन क्या है, कि हमने फर्मूला लगाया है, और बुक में भी फर्मूला लगा कहीं बतलाया होगा, एना, चलिए अब अगला सवाल है, अगला सवाल है, नमबर 9, How many e-rational number lie between root under 2 and root under 3, root under 2 and root under 3 के बीच में, कितने e-rational number जो है, वो आ जाएंगे, यह सवाल है, और 3 e-rational number बताने है, root under 2 and root under 3 के बीच में, ठीक है, तो कैसे पता करेंगे, तो, root under 2 and root under 3 के बीच में, कितने e-rational number आए जाएंगे, बहुत सारे infinite, क्योंकि दो rational number के बीच में, कितने rational number थे, infinite, उसी तरीके से number line पे, root under 2 and root under 3 के बीच में, बहुत सारे infinite e-rational number आप निकाल सकते हो, इसे कोई संख्यार नहीं है, लिमिट नहीं है, क्योंकि वो decimal में होता है, तो decimal में कुछ भी लिखा जा सकता है, और उसको कोई वो नहीं है, fix order नहीं है, तो वो बहुत सारे infinite आप लिख सकते हैं अपने मन से, अब बोल रहा है कि इसके बीच में, आपको 3 e-rational number लिखना है, तो root 2 का value लिखना पड़ेगा इसके लिए, तो मुझे लगता है, root 2 का value कितना होता है, 1.414, कुछ इस तरीके से, clear है, root 3 का value कितना होता है, 1.732, दो तरीका है, या तो इसका value याद करो, root 2 का, root 3 का, root 5 का, इतना कम से कम, और नहीं तो, फिर निकालने के लिए हैं फिर, ऐसे वेला करके निकालो, तू करो, फिर यहां पर जोड़ा बैठाओ, है न, और फिर निकालो, ये 8 कलास में पढ़ना है, और रेड़ी, ठीक, उसे इसको निकाला जा सकता है, निकालने से बेटर है, याद कर लो, रूट 2 का वेल्यू बताया है, रूट 3 का वेल्यू बताया ही, ठीक है, अब देखो, ध्यान से, इसके बीच में मेरे को रेशनल निकालना होता, तो मैं तो बहुत सारा निकाल लेता, विकोज 414 और 732 के बीच में बहुत सारी संख्या है, बट मुझे निकालना है एरिशनल नंबर, तो मैं स्टार्टिंग कैसे करूँगा, 1.417, तो सिंपल सी बात है, 414 के से जादा है ये, और इसके बीच में है, अब यहां से मैं क्या करूँगा, अलग अलग तरीके का नंबर लिखना शुरू करूँगा, जैसे 4417 न लिखा, अब मैं लिखूँगा 4417, फिर लिखूँगा 44417, अब बतलाव इसमें कौन सा ओर्डर फॉलो हो रहा है, कोई नहीं, और मैं यहां पर डॉट डॉट लाइन लगा दूँगा, बोलो सही है, गलत बोलेगा इसको, नहीं बोलेगा, फिर क्या लिख सकते हैं, 1.60, देखो, आएगा, 41 से जादा है, 73 से छोटा है, 60, अब मैंने 60 तो लिख लिया, अब मैं अब चेंज करूँगा, 1.60, 660, 660, 4, 6 होगा, फिर 0, और डॉट डॉट लग, फिर से कोई पैटरन फॉलो नहीं कर रहा है, आपको लेगा नहीं, पहले एक है, फिर दो है, नहीं, यह तरीके से नहीं, रिपीट करना चाहिए, नमबर रिपीट थोड़ यह कर रहा है, है ना, पैटरन फॉलो करने से नहीं होगा, रिपीट करना चाहिए नंबर, रिपीट इसमें नहीं कर रहा है, तो यह भी एक हो जाएगा, एक और अगर पूछ रहा है, तो वन पॉइंट क्या लिखेंगे, 65, है न, 65 लिखा हमने, इन दोनों के बीच में आएगा 65, ठीक है, यहाँ पर 652 भी लगा सकते है, बिकाज 4, 1, 4 और 7, 3, 2 के बीच में 652 होगा की नहीं होगा, बताओ, अब उसके बाद रिपीट करना सुरू करेंगे, 662, 5, 3, 6, 6, 5, 2, 3, 2, 6, 5, 3, 2, 3, 2, 6, 5, 5, 6, ऐसे कुछ करके, तो कहीं पर भी एक फिक्स पैटर्न नहीं है, फिक्स पैटर्न मतलब रिपीट नहीं कर है, नमबर, है न, पैटर्न भी कभी-कभी फालो करता है, जैसे यहां पर 1, 6 था, फिर डबल हुआ, फिर दिपल हुआ, फिर तो यह जरूरी नहीं है, नमबर रिपीट करना जरूरी है, न, तभी जाकर के, वो क्या कहलाएगा, रेशनल, नहीं तो, क्या कहलाएगा, इरेश फाइं, फाइं, टू रेशनल और टू इरेशनल नमबर बिट्विन 0.5 और 0.55, एक संख्या है 0.5, एक संख्या है 0.55, तो इसके बाद, पॉइंट के बाद एक अंख है, इसमें 2 अंख है, तो एक 0 बेठा देंगे इसको, बोलो न, यस और न, अब इसके बीच में हमको क्या नहीं मिलेगा, 0.51 हो गया, 0.52 हो गया, और भी हो सकता है, 2-3, किलियर है, निकालने कितने हैं, 2, तो 2 हमने निकाले, अब क्या निकालना है, इरेशनल लंबर, यह महत्तु पूंड हो जाता है, फिर, देखो, 0.51 लिखा, तो सिंपल सी बात है, इस से ज्यादा होगा, आउससे 97 अब यहां पर pattern फॉलो नहीं कर रहा यह, बतलब रेपीट नहीं कर रहा है, जैसे 51 होता तो 51 होना चीए, फिर 51 होना चीए, फिर 51 लेकिन इसा हो नहीं रहा मैं, तो नहीं होगा यह अरे बोलो, yes or not, उसको बाद यांक्या नोबर हो प्या ले लेंगे, बताओ 5 4 होगा 5 4 होगया उसे बात 4 फिर 5 फिर 4 4 4 5 फिर 4 4 फिर 5 फिर से वही हुआ है न तो ये दो नंबर जो हो गए वो क्या हो गए E rational number और ये दो जो नंबर हो गए वो क्या हो गए आपके rational number simple सा है मुझे लगता है कि समझ में आ गया हुआ क्योंकि ज्यादा कोई hard नहीं है अगला सवाल जो है वो बोल रहा है कि 3 rational number और 3 नहीं 3 E rational number निकालना है और 2 rational number दिये हुए है उनके बीच में निकालना है आपको सवाल क्या है उसको बनाने का तरीका जो है वो यह है कि सबसे पहले इन दोनों को decimal form में बदलेंगे तो decimal form में कैसे बदलेंगे नीचे वाले नमबर से उपर वाले नमबर को डिवाइड करेंगे यहाँ पर 0 होगा तो यहाँ पर 0.5 7 7, 7, 7, 49 यहाँ पर 1 होगा फिर यहाँ पर 0, फिर 1 फिर 3, 0 4 होगा, 28 होगा फिर 2 होगा, फिर 0 होगा और 14 होगा, फिर 6 होगा फिर 0 होगा फिर 8 होगा, फिर 56 होगा फिर 4 होगा, फिर 0 होगा फिर 5 होगा और इसके बाद यहाँ से repetition चालो होगा ठीक है ना 35 और उसके बाद फिर से 5 आएगा और फिर से जब process चालू करेंगे तो दूबारा चालू हो जाएगा यानि इतना प्रेक्टिंग आपको लगाना पर क्योंकि यहां के बाद फिर सेम प्रोसेस हो और यह बतला रहा है कि 5 के बाद फिर 7 आएगा फिर 1 आएगा 4 आएगा 28 और यह process जारी रहेगा कभी भी remainder 0 नहीं है तो इसका मतलब कि इसके जगह पे हम क्या लिख सकते है जिरो पॉइंट सेवन फोर टू एट फाइब और इस पर एकडिंग कि अब नाइन बाइवन को कर लेते हैं तो इलेवन से क्या नाइन को डिवाइड जीरो क्या होगा एट एटी एट टू जीरो वन एलेवन नाइन जीरो और मुझे लगदा है कि यहाँ पर मैंने छोड़ा है कुछ जीरो पॉइंट होगा ना जीरो पॉइंट एट वन ठीक है और फिर से देखो यहाँ पर नाइन से रिपीट होगा तो फिर से रिपीट होना शुरू हो जाएगा इसका मतलब कि इसको जब हल करेंगे तो जीरो पॉइंट एंट वन और इस पर रेक्निंग हो जाएगा यहां तक कोई परशाणी आपको नहीं नजर आ रही होगी ठीक है अब आप यहाँ पर दो ही अंक तक है और यहाँ पर बहुत सारे हैं तो यहाँ पर इसको आप ऐसे लिख सकते हो दो पाइंट पर इसके ब के बाद क्या आ सकता है 0.72 है नहीं हो रहा है नंबर रिपीट बड़ रेगुलर नहीं हो रहा है यहां पर 7272 होना चाहिए फिर 72 होना चाहिए फिर 72 होना चाहिए ऐसा हो नहीं रहा है यहीं रिशनल नमबर है तो एक ही रिशनल निकाल लिए दूसरा क्या होगा 0.75 होगा बिल्कुल क्योंकि 7 1 है और 8 1 है तो 75 तो बीच में भी करेगा तो 7500570057005 ऐसा कुछ है ठीक है देखो मैच नहीं कर रहा है रिपीट नहीं कर रहा है नो नमबर्स रिपीट करना है न और रेगुलर इंटरवल पर रिपीट करना यह दोनों में अंतर है यहां पर 7 बहुत सारे है बट क्या 7 यहां पर है फिर दूस थान के बाद 7 है फिर 7 फिर तुरंद 7 है तो यह और परफेक्ट नहीं है डाट मेंस दोनों क्या हो जाएगा इरेशनल आई बार समझ में दोनों क्या है इरेशनल एक और बोल रहा था तीन टोटल तो 75 ले लिए एक और ले लेंगे जिरो पॉइंट क्या 7997 9997 और 4957 और डोडोडोडोड तो यह एक और इसनल नंबर आ जाएगा तो कितने इसनल टोटल हो गए हापर 3 है नो तीन ही पूशे जा रहे थे और भी पता कर सकते हैं बोला ही गया है कि इन्फाइनाइट होते हैं क्लियर हुआ इतना चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ अगला सवाल है फाइंड टू रे से है एक संख्या है 0.21 उसके बाद 211 211 टू इस तरीके से और एक सवाल है जिरो पॉइंट टू जीरो जीरो टू टू ट्रिपल जीरो एंड फिर टू और इन दोनों को पूश रहा है कि आपको निकालने हैं कितने दो रेशनल नंबर ठीक है तो आप यहां पर देखो अगर 0.2 लेओ यहां पर 0.2 लीजेगा यहां पर 0.2 तो इतो एक ही हो गया यह 20 लीजेगा कि इस तो एक ही मिलेगा नहीं दोनों निकालने हैं कितना हो जाएगा 0.201 और 0.1 नहीं होगा क्या होगा 4 होगा 202 और 212 202 और 212 के बीच में 204 आएगा या 205 तो ही निकालना है दोनों लिखे दिया क्या यह पीवाइक्यू का फॉर्म में है बिल्कूँ 204 भाई थाउजन्ट 205 भाई थाउजन पीवाई की रूप में लिखाई रहता ठीक है ना आई बास में चली अगला अगला सवाल है कि दो इस नल नंबर आपको बतलाने हैं किसके किसके बीच में 0.16 and 0.17 के बीच में ठीक है ना इन दोनों के बीच में तो बहुत ही आसानी से आप नि 0 होगा यहां पर यह 170 होगा तो 160 और 170 के बीच में 161 नहीं आएगा और फिर से अब इसको रिपीट करना शुरू कर दो है ना बिना किसी रूल के ठीक है ना इस तरीके से देखो एक मिल गया यही डिशनल नंबर है और भी निकाल सकते हो 0.1 क्या 65 5665 555 65 इस तरीके से और ड कोनों के बीच में है आपको लगए डाउट की नहीं कैसे तो अब दिमाग में रखो 0.16 है इसके बाद कुछ नहीं चुपा हुआ जिरो बोल सकते हो 0.17 इसके लास में कुछ नहीं जिरो बोल सकते हो तो 0.160 हो गया 0.170 हो गया उसके बीच में 0.161 यह सब तो नमबर आहीं जाएंगे ना द्यान से देखो 0.16 स्टार्टिंग कहां से हो रहा है 16 से और आगे बहड़ा है मतलब 16 के ज्यादा है 0.16 से ज्यादा है और 17 तक तो पहुंची नहीं रहा है 17 तो लगा हुआ नहीं है 18 तो है नहीं सिंपल सी बात है तो इन दोनों के बीच में है रिपीट नह ही कर रहा है यह ना डैट मिंस क्या इस नोंबर है ठीक है ना फिर से वही बात रिपीट कर रहा है बट रेगुलर इंटरॉल पर नहीं हम कर दो यहां पर एक अस्थान के बाद 6 तो फिर 2 अस्थान के बाद फिर 6 तुरंत आ गया एक भी गैप नहीं हुआ आई बार समझ में है चलिए अब आगे बढ़ते हैं आप से सवाल करेगा एक किश्टेमेंट क्या है आपका रचना और आहomina होगा कोईव सब्सक्राइब बतलाता है कि किसे भी दो अन्ड़ को जोड़ेंगे. तो rational number प्राप्त होगा 2 rational number को घटाएंगे rational number प्राप्त होगा तो ठीक है rational plus rational is equal to rational आपने पहले भी पढ़ा होगा natural number पर पढ़ा होगा integer पर पढ़ा होगा इस तरीके से यहाँ पर rational number पर है the sum of 2 irrational number is irrational है न, 2 irrational number का sum जो होगा, वो क्या होगा इरेशनल होगा जरूरी नहीं है अभी तो बताया गया 5 प्लस रूट 2 ये क्या है इरेशनल 5 माइनस रूट 2 ये क्या है इरेशनल दोनों को जोड़ो दोनों को जोड़ो के तो क्या होगा 5 पहले इसको सजा दो 5 प्लस रूट 2 प्लस 5 माइनस रूट 2 तो ये दोनों कैंसिल हो बजाएगा तो 55 कितना हो गया ठेंड और ये क्या होजाएगा अब बोल क्या रहा था कि the threaded Elvis nल होगा तो हमेशा नहीं होगा कभी कभी हो सकता है स्कीए होता है डिद्रेजेंटाइट का सब्सक्राइब कैसा हला गें प्रोडॉक्ट ऑफ्त नंडी जोलाएक प्रोडॉक्ट ऑफ तूर्स निनवरी इस या बिलकुल है कि दूसरा रेशनल है तो प्रोड़ॉक्ट हमेशनल है ठीक है यह कनफर्म बात है एक्जांपल खुछ सभी दे सकते हो तू रेस्नल है फाइव रेस्नल है गुना करने प्या आया दस क्या है रेस्नल है टू प्रोड़क्ट दप्रोड़क्ट ऑफ टू एडेस्नल नमबर इडेस्नल यह फॉल्स है कोशन नमर फॉर आप देखो गया यह बला लेना स्क्रिव भी है बोल रहा है कि डो ईस्ट्रम को जब गुना करेंगे तो यह मुझा कर लेता है इस तरीके से इसको कर सकते नमबर पॉर तक मैंने बतला दिया कारण भी मैं बतला रहा हूं तो दिमाग में रखना है इसको भी अगला है दे सम फ्रेशनल एंड एड़ इसनल इसनल अगर एक रेशनल है और दूसरा इसनल है तो हमेशा रिजल्ट क्या आएगा इसनल यह मैं बहुत पहले बता चुका हूं ठीक है दा प्रोड़क्त ऑफ इन जीरो डेशनल नंबर एंड इसनल नंबर इसनल नंबर अगर एक रेशनल नंबर है और दूसरा इसनल नंबर है और दुनों को गुना करते हैं तो क्या प्राप्त होगा आपको हमेशा इसनल प्राप्त होगा क्लियर है तो फाइब नंबर जो होगा वो क्या हो जाएगा आपका च्रू हो जाएगा और सि है एक सबस्क्राइब थाया ऱ्युंहुट निवेर हैो एक सब्सक्राइब बहुत शारा ले सकता है जैसे पूल फाइब हुझाब है इसमें रूट-फाइब और तूफ फाइब है और फूर्ट-फाइब नमबर और इससे बड़ा क्या Res boiling यह रियल नंबर वड़ा है और है और फोटा वाला बड़ारे बड़ाल selective कैसे होगा भी यहँ लोगा वोल कि ऑलर नंबर का गुला कुरा कौन है और बोला वर है नहीं होगा फिकोज वो बढ़ा है और सबीस का क्वोला है चोता है तो सभी अलबर सब स्कстरा अब बतलाओ, रील नॉम्बर है? बुलेंगे हाँ, क्यों? पिको रील नॉम्बर तो आपने सिखाया था कि रेशनल ये रेशनल दोनों होता है, तो ये रेशनल है, आटो नहीं है, तो ये भी क्या हो जाएगा? फॉल्स, यानि 7 नॉम्बर जो गोश्चिन होगा, उसका भी अंसर क एड़ लेट संवे आईधर रेशनल और सभी बात यह टू है जितने भी रिएल नंबर होते है वो यह तो रिष्णनल होते हैं यह यह तो इसी रिसनल अगला पाई क्या है पाई बतला था मैंने इसे पैसा होता है नंट तर्मीटिंग नंड रिपीटिंग और ट्वंटीटी ट प्रूए स्टेट्मेंट है है ना क्यों क्योंकि ट्वेंटी टूबाइस सेवन इंटीजर है तो यह था सोलूशन आपका वन सी का मिलते हैं अगले वीडियो में और करते हैं वन डी के बारे में चर्चा